जैसे कुष्णा बच्चों, कक्सा फोर्थ में आपका फिसे स्वागत है कक्सा फोर्थ में आज हम पाठ संक्या 10 पानी और हम के बारे में अध्यान करेंगे पानी हमारे लिए बहुत उपयोगी है पानी के उपयोग के बारे में हमने पिछली वीडियो में अधियन कर लिया है पानी को वियर्थ नहीं बहाना है इसके बारे में भी हमने अधियन कर लिया है और पानी कहां से आता है कैसे आता है जमीन के अंदर कैसे जाता है उसके बारे कर लिया है और नमामी गंगी नामक जो कारिक्रम सरकार द्वारा चलाया जा रहा है कल हमने उसके बारे में भी पढ़ा था ठीक है तो आज हम पढ़ रहे हैं कि पानी को साफ कैसे कर सकते हैं तो देखिए उसके लिए हम एक प्रयोग करेंगे आपको चित्र दिखाई दे रहा ह सकते हुआएं अब हमें करना क्या है पांच प्लास्टिक के डिबों के तले में चोटे-चोटे कई चेद केजी अब देखिए पांच डिबे लेंहें एक दू, तीन, चार, पांच, ठीक है, पांच डिब्बे लेने हैं, और उसके जो पैंदा है, तले, तले मतलब पैंदे में छोटे-छोटे चेद करने हैं, उन्हें चित्रा नूसार एक के उपर एक रखे, अब चित्र ये जेखे, चित्रा नूसार मतलब चित्र में देखके, इस इस तरह से एके उपर एके, एके उपर एक ऐसे करके हमें डिबबे रखने हैं, पांचो टुपे एक दूसरे के उपर रखने हैं, सबसे नीचे बिना छेद वाला खाले डिबबा रखिए, अब सबसे नीचे कौन सा डिबबा रखना है, बिना छेद वाला, क्यों बिना छेद रखेंगे तो पानी सारा नीचे बह जाएगा, है ना, तो पानी कटा करने के लिए हमें बिना छेत का डिबा सबसे नीचे रखना है, नीचे से उपर डिबे में क्रमशा, रेट, बजरी, छोटे पत्थर, कोईले के टुकडे बरिये, अब सबसे उपर क्या बढ़ना है, रेट बढ़ना है, उसके बाद में बजरी बढ़नी है, फिर छोटे पत्थर, फिर कोईले और टुकडे बढ़ने है, ठीक है, इस तरह से हमें एक दूसरे के ऊपर रखने है, सबसे उपर डिबे में गंदा पानी डालिए, अब सबसे उपर की डिबे में क्या करना है, गंदा पान डालना है देखिए कोईले हैं पत्थर के टुकड़े हैं बजरी है रेत है यह सब हमने डाल दिये हैं ठीक है और सबसे उपर गंधे पानी को डालना है डिब्बे में अब सबसे नीचे के डिब्बे में आए पानी को देखिए अब देखिए बच्चो चित्र में दिखाई दे और नीचे एकदम साफ पानी दिखाई दे रहा है, सबसे नीचे के डिब्बे में, तो क्या हुआ, ये पानी कोईले से, बजरी से, रेट से, छोटे पत्थर से, कंकर से, छंते छंते साफ होते होते, कैसा आया पानी, सारी गंदगी कहा रुग गई, बीच में, कोईलो में, होज गया, तो पानी को साफ करने का तरीका, तो ये एक तरीका है, पानी को इस तरह से साफ करने का, ठीक है, हमारे जो घरों में पानी आता है, वो मस्तिनो द्वारा फिल्टर होके आता है, इस पानी में सुक्स्म जीव हो सकते हैं, जो हमें बिमार कर सकते हैं, इसे पीने य जीहें की छाची है, डियसे चाले वह से विपाने, इस पनी के जॉढ़ने ङाप चाहता है रख डियसे किवैल, अधनी क्या गीापी, अन्यग भीक भीशु will do को सफवर्ण द्वाइ भीशुमिश्य कर इस भीश्चाहरा को है पानी का मेरफ हो भिरे भी हो जाता है, तो इसलिए डरने की आप सकता नहीं है पुराने समय में आज भी कई लोग रहागिरों को पानी पिलाते हैं पुराने समय में आप देखो बचल आप लोग गर्मी की सीजिन में देखो अगर आपको कहीं जाना आया आना बस में ट्रेन में तो सब लोग क्या करते है, पानी की बोट लें, बाल्टिया वगरा लेकर खड़े रहते हैं, तो उनको क्या लगता है, कि हम पानी पिला के अच्छा काम कर रहे हैं, किसी को पानी पिलाना, पुर्णे का काम माना जाता है, प्यासे को पानी पिलाना, तो हमारी यहां तो संसकार प्यासे को पानी पिलाना पुर्णे काम माना गया है। पानी की प्याउ लगाते हैं। पानी को हमें कभी भी व्यार्थ नहीं बहाना चाहिए क्योंकि पानी सिमित मात्रा में ही है। अगर भूगर्ब का सारा पानी खतम हो गया पानी तो धर्ती पे बहुत सारा है। अगर पानी हम मानते हैं तो उसमें से सिर्फ एक चम्मच पानी है जो पीने योग यही है। बाकि सारा पानी हमारे कुछ काम का नहीं है। तो हमें पानी को सहेज कर रखना है उसे व्यार्थ खर्च नहीं करना है। जितने आउशकता है उतना ही काम में लेना है। पानी हमेशा डलान की और बहता है अब हमने इस पार्ट में क्या पड़ा क्या सीखा कि पानी हमेशा डलान की और ही बहता है आप पानी गिराओ आंगन दोते हो छत दोते हो फर्स दोते हो घर का तो पानी किदर जाता है जिदर डलान होती है उदर की साइड पानी जाता है तो पानी हमेसा डलान की और बहता हैं। हमें जल शुरतों को साफ रखना चाहिए। जल श्टों जहां से हमें जल प्राप्त होता है। कहां कहां से जल प्राप्त होता है। नद्यों से, तालाबों से, कुओं से, बावडी से, बोर्वेल से। तो ये सारे हमें साप रखने चाहिए ताकि हमें स्वच्च जल प्राप्त हो सके. व्यर्थ न बहाओ पानी, बून्द बून बचाओ पानी, स्वच्च निर्मल बनाओ पानी, जीवन का आधार है पानी. व्यर्थ न बाओ पानी हमें पानी को व्यर्थ न खर्च करना है बून बून बचाओ पानी और बून बून करके पानी को बचाना है अगर बून बून करके एक बालटी पानी गिरता है तो एक बालटी पानी हम पोदो को पिला सकते हैं हम पोचा लगाने के काम में लगा सकते हैं हम स्थान करने के काम में ले सकते हैं तो बून-बून पानी हमें बचाना है कहते हैं ना बून-बून से घड़ा बढ़ता है तो इसलिए पानी को बचाना है स्वच निर्मन बनाओ पानी पानी को स्वच रखना चाहिए उसमें गंदगी नहीं करनी है पानी को स्वच रखना चाहिए नदियों को तालबों को स्वच बनाए रखें तो हमारे लिए ही असानी होगी जीवन का आधार है पानी और बिना पानी के हम जीवन नहीं ब्यातित कर सकते हैं पानी हमारे रोज मरा के कारियों में और जीवित रहने के लिए अति आफशक है